एन्टी ए यूजी नेट यहनी निमीजी नेट डाउनलोड इट उन गूगल प्ले स्टार सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटुब चैनल को और दबाईए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो गढ़े ही असानी से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नमर रहतास निमी और अब सभी का स्वागत है हमारे यूटुब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं कम्यूकेशन बैरियर की यानि कि संचार के अंदर क्या क्या बाधाय आ सकती है उन्हीं के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं और इसमें से काफी कोश्चन आज तक आये हैं और आगे भी आने की संभावना है तो इस वीडियो को आप पू चानते की कम्यूकेशन बैरियर होता क्या है इसका मतलब क्या है अब देखिए जब हम किसी के साथ कम्यूकेट कर रहे हैं किसी से हम बातचीत कर रहे हैं तो उस दुरान बीच में कुछ प्रोब्लम हो जाती है जैसे कि हम मान के चलते हम किसी से फॉन पर बात कर रहे हैं ठीक और इस दुराट अगर नेट चलो हो जाए वीडियो रूक रूक के चलने लगे तो उसे हम क्या कहेंगे कम्निकेशन वेरियर कहेंगे और इसी तरीके से जब हम मान के जले किसी को लेटर लेके भेजते हैं और वो लेटर अगर रास्ते में फट जाए किसी कान वस जल जाए या कुछ भी हो जाए उसमें से आधी बात ही अगले तक पहुंचे और आधी खराब हो जाए तो उसे भी हम क्या कहेंगे communication barrier कहेंगे अब देखिए communication barrier किस किस तरह का हो सकता है इसके बारे वे हम बात करते हैं सबसे पहला है हमारा organizational barrier संग्ठनात्मक बाधाई किस किस तरह की आ सकती है अब देखिए इसके अंदर मुख्य रूप से ये है कि संग्ठन का अकार साइच ऑफ organization अब देखिए अगर हमारी जो संस्था वो बहुत बड़ी होगी तो हम सभी लोगों के साथ अच्छे से communicate नहीं कर सकते ये एक इसमें problem होती है दूसरे करमचारियों के वीच भूत तक दूरी अगर कोई दो करमचारियों के बीच में physical distance वो बहुत ज्यादा दूर है यानि कि एक दिली रहे रहा है और एक मान के चलते है जैफपूर रहे रहा है तो उनके बीच में थोड़ा communicate करना बहुत मुश्किल हम कह सकते है और एक है कि दो वेक्ति जो दो किलोमेटर पे रहते तो वो बहुत असानी से communicate कर सकते है जोब specialization अब देखे कोई बंदा हो सकता है कि मान के चलते कि Sanskrit का teacher हो और कोई है English का teacher तो वो दोनों एक दूसर के साथ अच्छे से communicator नहीं कर सकते क्योंकि उनकी जो language कह सकते है फिर जो और इस पेसलाइसेशन कह सकते है वो दोनों की दोनों अलग है ठीक है तो इस तरीके से काफी तरह की और जो बैरियर है वो यहां पे दिये हुए आप इनको पढ़ना और अगर आपको कोई बात समझ में नहीं आए तो आप हमें बताना अब हम आगे देखते कि आगे और किस तरह की बैरियर हो सकते है त्हों यांत्री बादाओ के कुछ उधार है जैसे रेडियो परशारण में बादा लाद आ कव्या जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताए था कि जैसे टीवी स्क्रीन पे हम कुछ देख रहे हैं उसमें कुछ धुंदलापन आ गया तो वो क्या होगा हमरा फीजिकल बैरियर हम उसे कहेंगे और इसी तरीके से जब हम कई वार आपने देखा का कि फॉन पे जब हम बात करते हैं तो चर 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 की आवाज आने लग जाती है फिर जो फोन की आवाज वो कटने लग जाती है अगले के पास कट कट के पहुंचती है तो वो क्या होती है नेटवर्क प्रोब्लम हम उसे कहे सकते हैं ठीक है तो ये होता है उसके अंदर और और देखते हैं और इसके अंदर क्य प्रयावन से सम्मध्धित तनाव जैसे कि मान के चलते हैं जब मोसम खराब होता है तो भी हमारा जो है कम्यूकेशन खराब होने लग जाता है टीवी खराब चलने लगता है और इंट्रेट पे भी इफेक्ट पड़ता है कई बार तो यह सारी चीजे होते हैं प्रियावण के अंदर और कई बार क्या होता कि व्यक्तिगत निष्टा तनाव यानि कि व्यक्ति का सवास्थे खराब होता तो भी जो संचारा वो बहुत अच्छे से नहीं हो पाता अगर वो नेंद की अवस्था में तो सही से नहीं कर पाएगा प्राप्त करता कि माध्यम से एप्रीचित होना यानि कि अब हमें नहीं पता कि जो अगला व्यक्ति वो किस माध्यम का यूज कर रहा है अब देखें मैं आपको रियल एक्जामपल देता हूं यह जो मैं वीडियो बना रहा हूं ठीक है यह वीडियो अगर आप फोन पे सुनों के तो बहुत अच्छी आपको दिखाई देगी सुनाई देगी लेकिन यही वीडियो अगर आप लैपटोप पे देखोगे तो इसकी जो आवाज वो थोड़ी सी कम आनी स्टार्ट हो जाएगी तो मुझे नहीं पता कि आप कहां पे देख रहे हैं तो यह भी प्रोब्लम होती है और दूसरी बात हम करते हैं जैसे मान के जलते हैं कि किसी व्यक्ति को ह है कि आपका इंट्रिव्यू लेना है या आप से कुछ बात करने और मैं उसको कहूं कि आपको स्काइप पे आना है ठीक है लेकिन अगला इसके बारे में नहीं जानता है तो इससे भी क्या होगा हमारा इससे कम्निकेशन बैरियर उत्पन होगा और आगे देखते हम दोस्तो HIS हर जो इनसान है उसका attitude उसके सोचने दोस्कूर्वो कि अलग हो सकती है अब किह व्यक्ति Arai कि किस चीज को वह मानता है उसकी value क्या है उसमें किस चीज की यू duck me 1991 करता ये सभी चीजे भी निर्भर करती है किनी भी दो व्यक्तियों का संदर्व एक समान नहीं हो सकता समय के अनुशार पड़िवर्तित होता रहता है अब देखिए हम सोचते हैं कि इस व्यक्ति को यार बहुत नोलेज है ठीक है हम हमारे दिमाग में एक बात बैठ जाते हैं यह जो इनसान वाधाय भी हो सकती है और इसके अंदर क्या है आगे देखते आतम चवी या सवत धारना अब देखिए कई वार हम किसी को कुछ चीज समझाने की कोशिश करते हैं जैसे अब छोटा सा एक्जामपल लेके जलते हैं अगर मैं किसी को कहूं भई भगवान नहीं होता चीक है ल यानि कि खुद एक बात वो अपने अंदर बैठा रखी है ठीक है तो उस दोरानी क्या होगा कि कमनिकेशन बैरियर होगा जो हम बात उसे समझाना चाहा रहे हैं वो बात वो कभी नहीं समझेगा अगला है दोस्तों अनुभव चेतर फिल्ड ओफ एक्सपिरियंस अब देख जिसको ज्यान नहीं है जिस फिल्ड का उसकी बाते उसको अच्छे से समझ में नहीं आएगी ये चीज़े भी होते हैं आगे दोस्तों हमारे पास संग्यानात्मक मतभेद यानि की कोगनेटिव डिफरेंस अब इसके अंदर क्या होता है दोस्तों इसके अंदर हम बताते हैं को संग्यानात्मक कों ज्यान समन्दी तो इसको संग्यानात्मक मतभेद कहा जाता है यह भी हम कह सकते जो हमारी नोलेज है उसके ओपर डिपेंड करता है एक सरा एक सरारती छातर वैगिंग के विरुद पोश्टर के आर्थ हम उद्यस्या को अख्छी से समझता चाहे उसके परतिक्रिया उतनी अनुकुल नय हो अब दीए जो व्यक्ति जिसके खिलाफ हो अब जैसे हम मानके चलते हैं कि सकूल दीए जो व्यक्ति उसके पक्स पहुगा यानी की जो चाहतव होंई चाहिए तो उसको व्यक्ति चाहेगा कि यह बंद होनी चाहिए उसको व्यक्ति बहुत जल्दी समझ में आ जाएगी ठीक है इस तरह से है और आगे देखते हैं मानसिक डर या बचाओ की मुद्रा में अब ये देखिए ये भी most important है इसमें से question आया है पहले इसका मतलब हम समझते हैं अब देखिए कई बार क्या है कि इनसान अपने बचाओ के लिए यानि कि अपने बचाओ के लिए डर जाता है उस टाइम उसका जो की और teacher class के अंदर आए और एक सरीफ बचा इसको उठा के पूछे हाँ बता किसने ये किया है तो वह सकता है कि नहीं मैंने यह किया तो वो बचाओ के लिए कर रहा है ऐसा लेकिन सर क्या सोचेंगे टीचर क्या सोचेगा ये तो ज्यादा अपनी तरफदारी कर रहा है ये तो बहुत बचने की कोशिस कर रहा है तो हो सकता है ये काम इसी ने किया है तो वो क्या है कि वो सक्त के घेरे में आ जाएगा सक्त के दा यूनिट के study notes देते हैं, theoretical videos देते हैं, इसके साथ 2012 से लेके December 2019 तक old year question paper देते हैं with topic wise question जैसे कि आज तक research के question आ चुके हैं, वो हमने अलग करके हैं, teaching के question अलग करके, communication के अलग करके, इस तरीके से सभी 10 unit के question हैं, आपको अलग-अलग किये हुए मिलेंगे, इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 unit के live mock test देते हैं, दोस्तों अगर आपको हमारा paid course जोइन करना है, तो जल्दी से जल्दी हमें इस WhatsApp number पे contact कीजिए, तो इस तरीके से जब पुलिस के अंदर भी जाते हैं, तो पुलिस को भी जब हम जादा, जितनी जादा हम clarification देंगी, नहीं सर मैं तो नहीं था, मैंने नहीं क्या यह है, वो है, तो हो सकता है कि पुलिस को हम पे ज्यादा सक्ष होने लगे तो इसे हम कहते हैं यानि कि सक्ष या फिर दर या बचाओ की मुद्रा भी हमारे में कम्निकेशन बैरियर हो सकती है आगे हम देखते हैं चाहिनातमक धारना अब यह देखे दोस्तों यह भी मोश्ट इंपोर्टेंट है क्योंकि इस में से जून 2019 में से कोश्चन आया है अब सबसे पहले इसे समझने की कोशिस करते हैं चाहिनातमक धारना सेलेक्टिव परसेप्शन क्या होती है यह एक तरह का पुर्वा घरही है हम ऐसे उद्विपनों को नजर अंदाज कर देते हैं जो हमारी पुरों माननेताओं की विरूद हो अब देख है कि वो जो लड़का है ना वो तो बहुत अच्छा लड़का है वो तो कभी गलत करें नहीं सकता वो तो बहुत होनहार बच्चा है ऐसे है ठीक है लेकिन अगर किसी दिन वो लड़का गलत कर देता है तो टीचर मानने को त्यारी नहीं है वो तो कहते हैं नहीं वो तो ऐसा करें नहीं सकता मैं मानें नहीं सकता वो ऐसा कर सकता है नहीं वो नहीं कर सकता ऐसा यानि कि वो नजर अंदाज करने की कोशिस करते हैं क्यों करते कि उन के पहले ही अवधार्णा बनी हुई है किसी student को लेकर यह लड़का सही है या फिर यह लड़का गलत है तो वो अपनी अवधार्णाओं के अनुसार ही result निकालने की कोशिस करते हैं और यही अवधार्णा जो है communication barrier होती है और यह question दोस्तों अभी zone 2019 के अंदर आया है आप ध्यान में रखना और आगे दोस्तों आगे filtering अब देखिए filtering भी कुछ कुछ ऐसा ही है अब देखिए filtering के अंदर क्या है कि कई चीजे जो हम अच्छा मानते कोई गलत मानते हैं जैसे हम book पढ़ते ना book पढ़ते उसक और ज्यादतर चीजों को हम skip करते चलते फिल्टर करते चलते हैं और हो सकता है उस filtration के अंदर कोई important चीज छुपी हो तो इसे भी हम क्या कहेंगे communication barrier कहेंगे और आगे दोस्तों हमारे पास भासाई एवम सांस्कृतिक बाद है linguistic and cultural barrier अब इसके अंदर क्या होते है दोस्तों अ अर्थसंबंधी आवधारना है अब इसके अंदर मैं आपको बताओं बरतमान समय में अत्यादुनिक संचार माध्यम इमेल एफैक्स एप्रिंट एत्यादी का यूज किया जाता है अब हम मान के चलते कि कोई इंसान है वो हो सकता है कि जो बोलने के वाली भासा है फोन पे जादा अच्छे से समझ पाए ठीक है लेकिन अगर उसे कोई चीज हम इमेल करेंगे तो हो सकता है वो अच्छे से ना समझे उस चीज को तो वो क्या हो गया अर्थसंबंधी अवरोध हो गया यानि कि वो चाहता है कि उसे बोल के कोई चीज समझाई जाए लेकिन अगर हम उ से नहीं समझा रहे तो यह होगा और आगे दोस्तों हमारे पास उच पर्षंग निमन पर्षंग का गई और लो हकर demi चयोंच कोई बात करके लंबी चोडी भूमी का बांझ यह तो संदर्ब कहते हैं इसका सबसे अच्छा उधान ये थोड़ा दूसरे देशों का उधान दिया है इसका मैं एक्जांपल समझाने की कौशिश करता हूं देखिए कई लोग क्या होते कि कोई बात बताने के लिए उसकी भूमी का बनाते हैं उसके बैक्राउंड के बारे में जिकर करते हैं उसमें एक्ज परशंग या निमन परशंग हाई और लोग कंटेक्स्ट ठीक है तो यानि कि जो लोग भूमी का बना के बात करते हैं एक्जांपल दे के बात करते हैं तो वो अच्छे से समझ में आती है और जो लोग बिल्कुल भी एक्जांपल ना दे तो वो किया कि हमें कम समझ में आए से लोगों के समाद में क्या भिनता है आए समानता है अब इसका मतलब क्या है दोस्तों जब हम मान के चलते की अलग-अलग संस्कृति के लोग आके एक दूसरे से बात करें अब हम मान के चलते एक आगे गुजराती व्यक्ति आ गया और एक हरियानवी व्यक्ति आ गया और एक बंगाली व्यक्ति आगया ये तीनों के तीनों जब बात करेंगे तो अच्छे से कम्मुनिकेट नहीं कर पाएंगे और दूसरी तरफ एक गुजराती और गुजराती जब गुजराती से बात करेगा तो बहुत अच्छे से communicate कर पाएगा ठीक है इसी तरीके से जब बंगाली बंगाली से बात करेगा तो बहुत अच्छे से communication हो पाएगा ठीक है तो उसे हम क्या कहेंगे Sanskritic barrier उसे हम कहेंगे और आगे दोस्तों भासा का अलप ग्यान होना ये भी उसी तरीकी से है दोस्तों जब हम मान के चलिए हम पंजाब के अंदर चले जाए और पंजाब के अंदर हम किसी को एड्रस पूछे तो जो पंजाब के जो लोग होंगे गाओं के जो लोग होंगे तो वो पंजाबी के अंदर बात क लेकिन और वह समजमेन नहीं आएगी तो उसे हम क्या करने भासा का अलप ग्यान होना ठीक है तो यह क्या होगा रौन सुफेशिंट मूलिज ऑ फ्ना लें सभियां क्या तो इसे हम क्या कहें कि हो सकता है कि गुजरात के अंदर दिपावली को किसी और तरीके से बनाते हो, हर्याणा के अंदर जो दिवाली वो किसी और तरीके से बनाते हो, तो इनके अंदर भी ये सांस्क्रितिक मुल्य मानने ताय जो है, वो भी अलग-अलग हो सकते हैं, इसी बेस पे भी जो कम्निके है वो difference हो सकता है अब हम मान के चलते कि गुजरात का कोई व्यक्ति यहां पर आ जाए और हम दिपावली बना रहे हैं और वो हमें देखे कि अरे यार यह तो गलत अत्री किसे बना रहे हैं और वो हमें समझाना चाहें और हम उसे कन्विंच करने की कोशिस करें तो यह सभी जो कि टेक्निकल चीज के अंदर हम किसी को c language समझाए html समझाएं ने की web development वगरा कुछ समझाए तो उनकी वो टेक्निकल भासा हो सकती है लेकिन दूसरे व्यक्ति को जैसे हम समझाना चाहा रहे है कि website कैसे बनती है अब जैसे मैं आप लोगों को समझाने लगो कि website कैसे बनती है उसके अंदर html का यूज करते है code यूज किया जाता है ccs यूज किया जाता तो आप लोगों को वो अच्छे से समझ में नहीं आएगी क्योंकि आप लोगों को टेक्निकल नोलेज की जानकर नहीं है ज्यादातर दोस्तों को तो इसी हम क्या कहेंगे टेक्निकल बेरियर क कहेंगे ठीक है तो दोस्तों यह थे आज के हमारे मुख्य रूप से कम्मिकेशन बेरियर और इन में से काफी तरह की कोश्चन आ चुके है और एक चीज और दोस्तों एक चीज यहां पर मैं एड करनी भूल गया मैं बता जेता हूं जो भासा के दवारा जो हमारा कम्मिकेश वेडियर नोत पनौत वस्यं एंट्रोपिकल वेडियर कहते हैं और आपको लाइक जुरू कीजिए दोस्तों कमेंट भी किया करें ताखिव हमारी वीडियो कि न्याच्ष लग रही है और तो अभी तक मारे चैनल सब्सक्राइब क्या तो प्लिए और जैसे देखे थे थाए कि दो दो कि अर तो कि अराओंा कि अराओंग कि अराओंग अराओंग झाल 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 झाल